Hi folks, this jennifer here. Welcome back to my channel Beauty and Lifestyle. Yes, तो आज का जो हमारा एपिसोड है वो है फेस्टिवल्स के ऊपर। आपको तो पता है इंडिया में बहुत सारे फेस्टिवल्स होते हैं, बड़े बड़े भी होते हैं, छोटे छोटे भी होते हैं। और बड़े फेस्टिवल्स पे हम जैसे कि बहुत ज़्यादा जरी वाला वर्क पहनते हैं, बहुत ही हैवी लहंगे पहनते हैं, साड़ीज़ पहनते हैं, कांजीवरम साड़ीज़ पहनते हैं, बहुत बनारसी साड़ीज़ पहनते हैं। लेकिन छोटे छोटे फेस्टिवल पर हम क्या पहने? हमें पहनना तो है, हमें रेडी तो होना है फेस्टिवल के लिए, और वो भी पहनना ही है क्योंकि सब लोग पहनते हैं। लेकिन हमें बड़े पहनने का मन नहीं करता, जैसे कि बहुत ज़्यादा बड़े जरी वाले वर्क या बहुत ज़्यादा हैवी हैवी साड़ी पहनने का मन नहीं करता। तो ये प्रॉब्लम मैं आपको सॉल्व करने के लिए आई हूँ आपके पास इस एपिसोड में। यस, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ three in one skirts lehenga आप कह सकते हो या उसको घाघरा कह सकते हो, जो आप छोटे छोटे फेस्टिव सीजन में या फिर आप कॉकटेल पार्टीज में पहन के जा सकते हो, जहां आपको बहुत बड़ा या हैवी घाघरा या हैवी साड़ी कैरी करने का मन ना करे। तो आप ये जो स्कर्ट्स मैं आपको दिखा रही हूँ black and blue specially colour tone में है, तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि ज़्यादातर लोगों को ब्लैक एंड ब्लू पसंद होता है, तो इसीलिए मैं आपको ऐसे स्कर्ट्स या घाघरा या लहंगे थ्री इन वन कह सकते हो आप उसको लेकर आई हूँ, जो आप फेस्टिव सीजन में पहन सकते हो और अपनी आप को फ्लॉन्ट कर सकते हो विद ग्रेस एंड ग्लैमर। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं हमारे फर्स्ट फर्स्ट Long skirt के ऊपर। आप इसे घाघरा कहिए, लहंगा कीजिए, जो भी है, लेकिन आप इसका फ्लेयर देखिए, ये बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही फ्लेयरी है। प्लस एक नॉर्मल स्कर्ट को इन्होंने जो एक एक लुक दिया हुआ है विद गोल्डन बॉर्डर्स। आप ये देखिए, इन्होंने तीन बॉर्डर्स लगाए हुए हैं इसमें बहुत ही खूबसूरत से, ये देखिए। और यहाँ पर इन्होंने मिड सेक्शन लगाए। तो मैंने आप आपने अगर मेरा वो एपिसोड देखा होगा जिसमें मैंने आपको दिखाया कि एक नॉर्मल कुर्ती को आप थोड़े से जरी वर्क से या थोड़े से गोल्डन और सिल्वर सिर्फ ग्लिम्स ऐड करके उसको एक नया फेस्टिवल लुक दे सकते हो, कितना खूबसूरत। आप प्लीज़ मेरा वो एपिसोड देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो वही लुक इन्होंने इस स्कर्ट में दिया हुआ है and it looks very very beautiful, you know. So ये आ, सामने से भी इस तरीके से दिखता है, पीछे से भी इस तरीके से दिखता है and it's very flowy, very easy to carry and it's one of my best you know attire you can carry on the normal looks जो फेस्टिवल्स में आप यूज़ कर सकते हो। तो सेकंड उसी तरीके का ब्लैक है, आप देखिए, wow, yes, this is so beautiful, you can see. तो इन्होंने एक, जैसे हम पोल्का डॉट्स में यूज़ करते हैं कि different different shiny type of material, तो इसी तरीके से इन्होंने यहाँ पर इन्होंने जो डिटेलिंग दी हुई है ये सिल गोल्डन कलर की यहाँ पर आप देखिए, प्लस बहुत बड़ा बॉर्डर दिया हुआ है, आप देखिए इसका बॉर्डर बहुत ज़्यादा बड़ा है और इसमें बहुत ही खूबसूरत गोल्डन वर्क किया हुआ है, प्लस ये बहुत ज़्यादा फ्लोई है। तो सामने से ये इस तरीके से दिखता है, पीछे से इस तरीके से दिखता है। और मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, जो भी स्कर्ट्स मैं आपको दिखा रही हूँ, जो Long Skrits ये जो फेस्टिवल लुक के लिए मैं आपको दिखा रही हूँ, वो फ्री साइज़ है। तो अगर आपका जो साइज़ कुछ भी हो स्मॉल मीडियम लार्ज आप इसको पहन सकते हो क्योंकि इसमें इलास्टिक लगी हुई है, यहाँ देख सकते हो आप इलास्टिक लगी हुई है तो आप इसको बहुत टाइम तक भी यूज़ कर सकते हो और इसका मटेरियल बहुत ही अच्छा है। प्लीज़ आप इसको मशीन वॉश मत कीजिए, थोड़ा सा हैंड वॉश कीजिए so you are good to go तो ये मैंने आपको दो तरीके के you know skirts दिखाई है। तो इसी तरीके से मैं आपको एक और स्कर्ट्स दिखा, दिखाती हूँ। अगर आपको बिल्कुल भी गोल्डन वर्क पसंद नहीं है थोड़ा भी और आप थोड़ा सा डिफरेंट लुक चाहते हो, आप चाहते हो कि you know किसी को बहुत लोग, कम लोगों को पसंद नहीं होता बहुत ज़्यादा गोल्डन वर्क या सिल्वर वर्क, वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल सोबर लुक कैरी करने का सोचते तो आपके लिए ये स्कर्ट है। येस, आप नाराज़ मत होइए कि आपके पास ऐसे कुछ you know choices नहीं है। Definitely you have this choice. आप देखिए ये आप ही की तरह प्लेन स्कर्ट है, प्लस जो नीचे इसका जो है आप देखिए पेंट लुक दिया हुआ है। Yes, this is paint, this is not you know that border type of like you know उस पर जो वर्क किया नहीं हुआ, ये पेंट किया हुआ है, बहुत ही लाइक कलरफुल पेंट है, इट्स वेरी ब्यूटीफुल। तो यहाँ पर मैंने आपको अगेन जो है आपकी जो भी इलास्टिक के ऊपर है, आप जो मतलब जो भी साइज़ के you can wear this. Okay, तो यहाँ पर मैंने आपको तीन तरीके के स्कर्ट्स दिखाए हुए हैं। You know मैं आपको जानबूझ के मैंने ये साथ में रखे हुए ताकि आपको एक डिफरेंस पता चल जाए तीनों में। See, you can see the difference. The first one is the whole with work. अब मैं इसको बता रही हूँ आपको कि इसके ऊपर आप टॉप कैसे पहन सकते हो। अगर आपका जो स्कर्ट है या जो बॉटम है ये बहुत ही ज़्यादा भरा हुआ है या बहुत ही ज़्यादा you know work किया हुआ है तो डेफिनेटली आप इसके ऊपर प्लेन टॉप कैरी कीजिए। प्लीज़ अगर आप इसके ऊपर वही jazzy type of you know top use करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। अगर आपका जो है स्कर्ट इस तरीके से प्लेन है और नीचे बॉर्डर पे वर्क है तो डेफिनेटली आप इसके ऊपर जैजी टॉप कैरी कर सकते हो ताकि आप इसको you know नीचे है तो आप सेम ऊपर भी नीचे का काइंड ऑफ बॉर्डर जो होता है ऊपर उस तरीके का जैजी टॉप कैरी कर सकते हो। प्लस अगर आपका जो स्कर्ट है वो इस तरीके का है you know all three, तो आप ये इसमें दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हो क्योंकि इसमें ज़्यादा जैजी भी नहीं है और ज़्यादा प्लेन भी नहीं है, तो इसमें ऑल थ्री आप यूज़ कर सकते हो और you can feel that difference. तो अगर आपके वार्डरोब में ये तीनों स्कर्ट्स है, मतलब एक थोड़ी सी जैजी, एक थोड़ा सा प्लेन नीचे बॉर्डर में और थोड़ा सा वो, तो इस तरीके से अगर आप तीनों, you are like you have everything in your wardrobe, क्योंकि यू कैन हैव दिस. पर आप इसको डिफरेंट कलर्स में यूज करते हैं। Black is the best, so I am just showing you this all three blacks, तो you can use it. Okay, तो नेक्स्ट हमारा जो है, जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि हो सकता है किसी किसी को ब्लैक ज़्यादा पसंद नहीं आता, you know they want a blue colour, and specially आजकल मैं भी बहुत ज़्यादा रॉयल ब्लू पे यूज़ करती हूँ क्योंकि आई लव रॉयल ब्लू। तो ब्लैक का तो अपना मटीरियल है, अपनी fancy. So this is the blue colour I want to show you, you can use in festive season. Yes, आप देखिए इस पे जो है पूरा गोल्डन वर्क किया हुआ है, बहुत ही खूबसूरत सा ये Long Skirt है और आप इसमें जो गोल्डन गोल्डन किया हुआ है विद ब्लू कलर, आप सामने से इस तरीके से है और पीछे से इस तरीके से है। प्लस ये जो है You know elastic है तो आप किसी भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको ब्लू कलर इसको इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि आप फेस्टिव सीजन में ज़रूरी नहीं है सब ब्लैक ब्लैक पहन के जाओ, आप चेंज करके ब्लू स्कर्ट पहन के जा सकते हो। अगेन आप इस पर प्लेन गोल्डन वर्क का जो है दुपट्टा लीजिए या प्लेन गोल्डन वर्क का ब्लाउज पहनिए ऊपर, it will good to go. इस पर प्लेन भी पहन सकते हो blue colour and dark blue colour, and then you can take a zari वाला दुपट्टा और you can take a golden dupatta, it will look very nice. तो सेकेंड जो हमारा ब्लू है skirt, yes, this is our new fashion friends, ये तो आपने जो है स्क्वायर कलर के बहुत सारे you know इस तरीके के जो है बहुत सारे नॉर्मल स्कर्ट्स पहन देखे होंगे जो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं चेक्स काइंड में। You know मैंने आपको, अगर आपने मेरा चेक्स एपिसोड देखा होगा तो आपको बहुत सारे इस तरीके के स्कर्ट्स मिले होंगे जो कि हम यूज़ करते हैं वेस्टर्न लुक में, लेकिन अब हम इंडियन लुक में भी इस तरीके के स्कर्ट्स यूज़ कर सकते हैं। येस my friends, ये देखिए ये बहुत खूबसूरत लगता है। जो इसका स्मॉल सा गोल्डन इन्होंने जो एक पट्टी लगाई हुई है, इसी से इसका लुक चेंज हुआ था और ये वेस्टर्न से टोटली इंडियन हो जाता है। ये देखिए it's very nice and इसमें जो है थोड़ा थोड़ा चमकीला फैक्टर ऐड किया हुआ है इन्होंने गोल्डन वाला एंड प्लस ब्लू, तो ये इलास्टिक है again and then back side भी सेम है। तो इस तरीके से अगर आप प्लेन um, जो है ब्लूइश कलर या थोड़ा सा गोल्डनिश कलर टॉप पहन सकते हैं, it looks very nice. So here I am showing you so many you know Long Skrits जो है जो आप फेस्टिव सीजन में पहन सकते हो। आपके पास तो है चॉइसेस ही चॉइसेस। यस, तो थर्ड जो हमारा है ब्लू कलर में, yes, this is very nice, this is sharara look, you can see it's very flowy and it's very nice. तो इस तरीके से भी आप अपने नॉर्मल जो छोटे-छोटे फेस्टिवल्स होते हैं या कॉकटेल पार्टीज होती है या किसी की रिंग सेरेमनी होती है या you know किसी का बेबी बॉर्न होता है और आपको जो इस तरीके के कैरी करने पड़ते हैं, you don't have to be overboard, you are using very jazzy jazzy kind of, you can use this kind of very decent looking you know skirts and it's very in, so it gives you a feel of sharara also and it's very breezy and very nice. So it's one of my favorite. Again आप इसके ऊपर गोल्डन ब्लाउज यूज़ कर सकते हो या फिर गोल्डन दुपट्टा यूज़ कर सकते हो, that makes it look so nice, so beautiful. Okay, तो नेक्स्ट जो है हमारा, अगर आपको थोड़ा सा प्रिंटेड पसंद है, जयपुरी आपको पसंद आता है, you know वो feel Rajasthani feel, so you can always carry this kind of skirt, you know. तो इसमें आप देखिए इसमें जयपुरी स्टाइल का पूरा लुक किया हुआ है। आपको तो पता है उनके जो ये काम होता है वो बहुत ही खूबसूरत होता है। नीचे अगर इन्होंने गोल्डन बॉर्डर किया हुआ है and it it's like not that very fairy but it's very nice and very easy breezy. Again ये कॉटन मटीरियल में है और इस तरीके से, तो कॉटन मटेरियल हम ज़्यादा नहीं पहनते हैं फेस्टिवल सीजन में, लेकिन फिर भी इसका आप लुक देखिए कितना प्यारा लग रहा है। अगर छोटे-छोटे से फेस्टिवल्स हो जहां आपको थोड़ा-थोड़ा जाना है तो you can always wear this kind of you know skirts.
अगेन ये किसी भी बॉडी टाइप के जा सकता है because it's a free size okay तो नेक्स्ट जो हमारा लास्ट जो मैं आपको ब्लू में दिखा रही हूँ, वो है इस तरीके का। यस तो अभी फ्रेंड्स इसमें जो है आप टू इन वन इसको यूज़ कर सकते हो। It's like a western long skirt की तरह भी और आप इसको you know traditional way में भी यूज़ कर सकते हो। इसका दोनों पॉइंट्स है, आप इसके ऊपर आप जो है प्लेन टॉप्स कोई भी प्लेन टॉप्स पहन सकते हो, चाहे वो वाइट हो या ब्लू हो या you know blackish थोड़ा सा हो, या और इसके ऊपर आप थोड़ा सा जो नेटेड दुपट्टास है वो भी इसमें यूज़ कर सकते हो। तो ये आपको थोड़ा ज़्यादा वैरायटीज़ में मिल जाते हैं डिफरेंट कलर्स में मिल सकते हैं। तो आप इसको यूज़ कीजिए और पहनिए। तो इस फेस्टिवल सीज़न अगर आपको बोर हो चुके हैं वो जरी वाले वर्क पहन पहन के you know heavy heavy कुर्ते पहन पहन के तो डेफिनेटली ये वाले टाइप के आप स्कर्ट्स पहनिए और आप इंजॉय कीजिए, क्योंकि स्कर्ट्स पहनना बहुत ही ईजी होता है, बहुत ही कंफर्टेबल होता है और बहुत ही मज़ा आता है और बहुत ही ईजी आप वॉक कर सकते हो और बहुत सारे अपने काम भी कर सकते हो। इनफैक्ट आपकी जो शादी के या आप किसी की शादी में अटेंड कर रहे हो जो आपके क्लोजेस्ट सिस्टर है या कोई और है और आप उसकी जो प्री वेडिंग you know जो छोटे छोटे फ़ंक्शंस होते हैं उसमें आप इन स्कर्ट्स को यूज़ कर सकते हो, पहन सकते हो और इंजॉय कर सकते हो because you can you have to work so much so you can walk freely and you can plus आप उस you know zone में भी हो, शादी जोन में भी हो और फेस्टिवल जोन में भी हो, तो यू कैन ऑलवेज यूज़. तो this is Jennifer signing off and subscribe my channel and like my channel so I can show you so many different type of fashion जो आजकल है। प्लस आपको ये सारे स्कर्ट्स ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। तो browse browse browse, shop shop shop. Okay, this is Jennifer signing off. Take care of yourself. See you soon. Bye.